जैहिंदा आजम बात करेंगे सरकार के खिलाफ लाए जाने वाले एविस्वास परस्ताव की लोग सबा में विपक्षी दलों की तरफ से सरकार के खिलाफ लाए जाने वाला परस्ताव एविस्वास परस्ताव या निंदा परस्ताव कहलाता है एविश्वास प्रस्ताव एक संसिदिय प्रकिरिया है जिसके तैत विपक्ष मोजुदा सरकार को चनोती दे सकता है एविश्वास प्रस्ताव क्यों ला जाता है? जब लोकसाबा में विपक्ष के किसी दल को लगता है कि मुझूदा सरकार सदन में विश्वास खोच चुकी है तो एविश्वास परस्ताव लाया जाता है इसे अंग्रेजी में नो कॉन्फिटेंस मोशन कहा जाता है सविधान में इसका उलेक आर्टिकल 75 में किया गया है हालंकि यह परकिरिया इतनी असान नहीं है एविश्वास परस्ताव पारित करने के लिए लोकसाबा सेक्टरी जनरल को लिखिते में पतर देना होता है लोकसाबा में जब परस्ताव पर भहस होती है तो आविश्वास परस्ताव के समर्थने 50 दिसों का हाजिर होना बहुत जरूरी होता है लोकसाबा द्यक्स यह तैय करते हैं कि परस्ताव पर चर्चा और वहस के लिए सविकार किया जाए या नहीं यदि प्रस्ताव सविकार कर लिया जाता है तो लोगसबा अध्यक्स चर्चा के लिए समय और तारिक तै करते हैं प्रस्ताव पास होने के बाद उस प्रस्ताव पर मुझूदा सरकार अपनी पर्तिकिरिया देती है उसके बाद विपक्षी दलों को प्रस्तापर बोलने का मोका मिलता है बहस के बाद लोकसबा एविश्वास प्रस्तापर वोटिंग करती है 1963 में सबसे पहले जेपी किरपलानी ने नहरु सरकारे खिलाफ एविश्वास परस्ताव दिया था 1989 में मौराजी देशाई ऐसे पहले परदान मंत्री थे जिनकी एविश्वास परस्ताव के जरिये सरकार गिर गई थी अब तक कुल 27 बार एविश्वास प्रस्ताव लोग समय पेश किये जा चुके हैं सबसे अधिक 15 बार एविश्वास प्रस्ताव इंद्रा गांधिये के लाफ लाए गए थे जैहिन